Hey guys! Welcome Back To My YouTube Channel तो हम लोग जारे थे सारी फैमली रेस्टोरेंट और काफी late निकले से हम लोग तो सारे रेस्टोरेंट । अल्मोस बंद होने वाले थे आ चुके थे हम लोग रेस्टोरेंट और हम लोग को जो रेस्टोरेंट नजदीक में मिला सामने मिल हम उसमें आ गए क्योंकि इसका विससे तो इसका अच्छा नहीं था बड़ इसके खाने का मैंने बहुत तारीफ सुनी है तो इसलिए हम इसी में आ गए और अप्राइज़ भी देख सकते हो अब के हम इससमें इसे पाँ कर्यान ओं कहलें हम कार्या एंगा कि मॉटिए दिया किसील कर दार एंगाए मансाम मैं पामने मिले हिर्टा कर अट मार भाजी को रहना हो ना उपका बस्की वाइना तुछे चम्मच यह मेरा चम्मच यह कुरा ही में पूप रहे हैं कुन सा है और तो दे दिया है अभी खाने का वेट हो रहा है जल्दी जल्दी आया तो खाएं हम लोग तो आचुका है सबसे पहले सूप जो की दो वेजिटेरिन थे दो नॉन वेजिटेरिन थे क्योंकि मेरी सिस्टर एंड मॉम वेजिटेरिन है और मेरे डाइड और मैं नॉन वेजिटेरिन है और जो दोनों बच्चें वो भी अभी तक वेजिटेरिन ही है तो हमको दोनों टाइप के फूड ओर्डर करने पड़ते है तो यह रा मेरा मन्चाव सूप चिकन मन्चाव अच्छी थी और दिखने में भी अच्छा लग रहा था देखिए कितना सारा चिकन भर भर के डाला हुआ है सारा आपको जो उपर वाइट वाइट दिख रहा है उसा चिकन है और हमारी जिवांशी पी रही है वैज हो तेन सार्ज सूप वो भी देखो खुद से पी रही है अब मैं पीकर देखता हूं कि सूप का टेस्ट कैसा है और बहुत ही यम्मी था जैसा मुझे पसंद है अब कभी भी छोटे रेस्टोरेंट्स में जाओं तो आपका सूप अच्छा नहीं मिलेगा जो बड़े रेस्टोरेंट्स होते हैं सूप की कॉलिटी उनकी बहुत अच् तो अब मैं ट्राय कर रहा हूं पनी चिली जो की दिखने में बहुत ही यम्मी लग रहा था और वैचे चीनिस कह दो वैसे वी अच्छा है वो दोनों फूट खा सकते हैं और पनीर चिली खाने में भी बहुत ही यम्मी था एकड़म सौफ्ट था पनीर बहुत अच्छी कॉलिटी थी पनीर चिली के बाद मेरा फेवरेट आचका है चिकन चिली ओ गाइस चिकन चिली तो मेरा फेवरेट है मुझे इतना पसंद है कि मैं ये चिकन चली की मज़ा आ गया एक्दम डिलेशियस इसको खाना ने मिल रहे तो ये चमच खा रहे है चमच अच्छा है चमच तेस्टी है खाना नहीं मज़ा तेखो क्यों ये गंदित सब्सक्राइब तो ये गंदित नहीं ये शादडोल बसे को है तो आई ये खाना पूख को गुआ है थे खाना हमारा मेर्ट कोर्स और में ले लिया था बटर चिकन और म्हां झासे लिया था पनीर्छ और साथ में लिया था मैंने नान, रुमाली रोटी और पराठा, तीनों ही चीज़े हमने मंगवा ली थी, और यह दोनों देखो मैंने सर्फ कर लिए, अब मैं आपको खा के बताता हूँ किसका टेस्ट कैसा है, तो सबसे पहले मैं लूँगा बटर चिकन जो मुझे बहुत पसंद है, और बटर चिकन का तेस्ट भी बहुत अच्छा था, एक डम क्रीमी था अच्छा था, उसके बाद मैंने खाया पनीर हांडी, पनीर हांडी का टेस्ट भी अच्छा था बट मेरा फेवरिट तो बटर चिकन ही है, यहां रही है, अटा बढ़ रहे, यहां कम ढों। जो पैक करेंगे हो सोफी पो देंगे नाच दिखा डान्स ऐसे दो मैं करेंगे दो प्रीमिन आच देंगे सोफ लगा दीजिए तो थोड़ी मेरे पास अजने बोलते सोफ लगा दो नहीं लगा दीजिए अजने रोएगा इसमे में को सद्रावगे लिक साथ अजने वहली दाल यहाल जाल क्याल आजने नहीं देखे आख को क्यों ही एख जो मेरू को मैं ही दीखूँँया तो देखेंगा है आज फ्रसिंटाव क्या ज़ाओ ज़ाखे चैनले बाली नहीं एक क्या अच्णे नहीं तक बाली जो कि जिल्दी chat जल्दी बेट कार में चल कि अलिए इसर बेठो बेंड़े कंद के अलियंदी उगान चलना जल्दी तो हम लोग निकल चुके थे रेस्टोरेंट से तो मैं आपको रेस्टोरेंट का रिव्यू देता हूँ खाना वहां का बहुत ही अच्छा है बहुत ही यम है जो न्यू ओपन हुआ है तो उसका एंबियंस बहुत अच्छा नहीं है अभी उसकी 2-3 ब्रांचेज और है वहाँ अच्छा मिल जाएगा लेकिन यह हमारे घर के पास था और लेट हो चुका था तो हम लोग यहीं पर चले गयते और बाकि रेट्स के काफी हाइफाई है लेकिन ओवर रेस्टोरेंट काफी अच्छा है आप लोग जा सकते है खाना खाने के लिए घर चलेगी कि नहीं चलेग हाईस्रीम तो अपन करो तुछ तो अपना ममभूत है और वह चुका था काफी लेट और सबको खाने थी आइस-क्रीम तो हम लोग ढून रहे थे कोई आइस-क्रीम शॉप हो जो हमको ओपन मिल जाए लिए निवान जी कौन सब खाएगी बटरसकॉच नहीं खाएगी जिवा तो इस तो एक गंटा सो बतामेजी कर रहा है आप मेरी बास उने तुम मझे किस वाग का जवाज दे रहाए आप पावर भेंगे अ मतल भाण गें जो जो बटरसकॉच और चरह से क्वाणीला वी बटिछे तोफी के दी चाहस पूंगे तोड़ते यह नहीं तोड़ते हैं नया नहीं जीन से मिल आओ कौन सी खाओगी आइस-क्रीम है चॉकलेट बार नहीं होता है क्या होता है चॉक को बार होता है तू कुन सी खाएगा? मैं बटर स्कॉर्ट अच्छा कॉन सी एस्लिम का रही है? मैं जाई तू कल खाऊँगा अमीद करता हूँ ये व्लोग आपको अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए मेरी चैनल को तो मैं आप से मिलता हूँ अपने नेक्स व्लोग में तब तक क्लिक खुश रही है और मस्त रही है